गुड इवनिंग प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ कि ठीक ठाक होंगे, पढ़ाई लिखाई बढ़िया चल रही। काफ़ी बच्चों ने मांग किया था कि HCF बताइए, भिन्न का HCF. इसके पहले आपने जो है एलसीएम वाला तो बता दिया, लेकिन अब HCF नहीं बताया। जैसे मान लीजिए दो फ्रैक्शन है छः बटे नौ व ये अठारह बटा उनतीस, तो इनका HCF क्या होगा, यानी हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। देखिए आप लोगों ने ये तो पढ़ा होगा कि चौंतीस और अड़तीस इनका HCF क्या होगा, हाँ निकाल लोगे। अगर मैं कहूँ दो व छः इनका HCF क्या होगा, तो आप कहोगे दो होगा, इनका क्या होगा, दो होगा ना, ऊपर वाले उसका भी दो ही होगा HCF। HCF का मतलब होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, यानी वो बड़े से बड़ा क्या गुणांक, गुणनखंड आप कह सकते हो, ठीक है, वो बड़े से बड़ा गुणांक या गुणनखंड जो उस संख्या को पूर्णतः डिवाइड कर सके, ठीक है, समझ रहे हो ना। फैक्टर मतलब आप गुणनखंड बोलोगे ज़्यादा अच्छा होगा, नहीं कंफ्यूजन में रहोगे, ठीक है। तो बड़े से बड़ा क्या करना है, गुणनखंड हमें फाइंड करना है जो दी गई संख्या में दोनों को डिवाइड कर सके, नहीं जिससे डिवाइड हो ना। चलो अभी सब क्लियर हो जाएगा। नॉर्मल चीज़ें तो आप जान ही रहे हो, हम्म, नॉर्मल जो सिंपल वाला तरीका वाला चीज़ था वो आप सब जान रहे हो पहले वाला, है ना। इसको देखो, इसमें सूत्र क्या लगता है विशेष, वो ध्यान देना है। सूत्र में ये देखना है आपका जो न्यूमरेटर है यानी अंश, उसका क्या निकालेंगे, HCF, ठीक है। जस्ट इसका अपोजिट होगा, हरों का क्या होगा, एलसीएम होगा, बस इतना अंतर रहता है। अगर एलसीएम करते हैं तो ऊपर वाले जो अंश हैं यानी न्यूमरेटर, उसका एलसीएम निकालते हैं, बस इतना ही अंतर होता, फर्क होता है एलसीएम और HCF में, ठीक है। तो ऊपर दिए गए जो नंबर्स हैं उनका एलसीएम कर लो भैया। देखो एक काम पहले और कर सकते हो क्या, इनको पहले आप सरल कर लो आपस में और आसान हो जाएगा। जैसे देखो दो से डिवाइड हो जाएंगे, दो नौ अठारह और दो छंग बारह, लेकिन ये गड़बड़ है, गड़बड़ है रे बाबा, इनको बड़ी से बड़ी संख्या से काटो तो छः दूना बारह, छः त्रिक अठारह, तो पहली बात तो ये तीन बटा दो बचेगा, इनको डिवाइड कर दो तो बचेगा सिर्फ दो बटा एक, है ना। तो ऊपर क्या बचा तीन और इसमें दो, यानी तीन और दो का क्या करना है, HCF लेना है। तो भैया हो तीन और दो का HCF सिर्फ वन होगा, वन के अलावा और कोई ऐसी संख्या नहीं जो तीन और दो दोनों को डिवाइड कर सके। एलसीएम ऑफ डेनोमिनेटर, डेनोमिनेटर में दो है और एक है, तो दो और एक का एलसीएम क्या होगा, दो होगा। तो इस तरीके से आपका ये आ गया आंसर, ठीक है। इनको थोड़ा बड़ा भी कर सकते हो दिखाने के लिए, अच्छा लगेगा, संतुष्टि भी आपको होगी थोड़ा, तो थोड़ा बड़ा कर लो, सुकून भी मिलेगा, थोड़ा चैन भी मिलेगा। तो ये सब भी लेना चाहते हो ले लो भैया। देखो क्या करना है, इनको काटने के बाद जो बचेगा तीन बटा दो बचेगा, वह दो बटा एक बचेगा, बस एक लाइन और बढ़ा लो, यही संतुष्टि थी।
उम्मीद करता हूं कि सभी लोग समझ गए, अभी सब क्लियर हो जाएगा, don't worry. चलो तो पहला सवाल हो गया ये। साथियों क्या करना है, HCF निकालना है। हमने क्या लिखा है, न्यूमरेटर का HCF, मतलब आप लिख लो इंग्लिश वाले, HCF of numerator upon LCM of denominator. Second question पे आ जाओ, क्या कहता है, आ, लिख लो भैया चौदह बटा सत्रह व सोलह बटा, चलो मान लो कि तुम क्या ही लिख दूं मैं इसको, ग्यारह लिख लो, अच्छा लगेगा। चलो इसका क्या करना है, HCF, HCF आपको पता है अगर हमें फाइनली HCF फाइंड करना है आंसर, तो हम क्या करेंगे, हम अंश का वही चीज निकालेंगे जो हमें फाइनल में आंसर निकालना होगा, ठीक है। तो लिखोगे HCF of numerator, HCF of numerator लिख लिया, HCF of numerator, नीचे लिखोगे LCM of denominator, LCM of denominator, ठीक है। मैं इंग्लिश में बोल रहा हूं, लिख रहा हूं हिंदी में, तो इंग्लिश वाला इंग्लिश वाला नोट कर लेंगे, हिंदी वाला हिंदी, ठीक है। चलो अब भैया अंश यानी जो न्यूमरेटर है उनका HCF फाइंड करना है। न्यूमरेटर जो है ये ऊपर वाले हैं, ये आपस में कटेंगे नहीं, नहीं इनमें कोई फूट बैर नहीं है, काटोगे छोटे हो जाते हैं ना, आसान हो जाते हैं तुम्हारे लिए। यही होता है आपस में लड़ाई झगड़े का फायदा अगले को मिलता है। ये दोनों आपस में कटते तो मेरा फायदा होता, कट ही नहीं रहे, ये भी नहीं कट रहे भाई तो होगा नहीं। चलो ऊपर ऊपर जो दोनों नंबर है इनका HCF लेंगे। HCF मतलब हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, वो बड़ी से बड़ी गिनती बताओ जिससे ये दोनों डिवाइड हो जाएं। जरा सोचो और बताओ, बड़ी से बड़ी गिनती। भाई साहब दो एक ऐसी गिनती है जिससे ये चौदह और सोलह दोनों कट जाएंगे। मैं थोड़ा सा एक लाइन शॉर्टकट कर रहा हूं, बाकी मैं चाहूं तो एक लाइन आगे लिख लो। चौदह व सोलह का HCF लिखा तो यार, लिखो, परेशान कर देता तुम लोग, लिखो चौदह व सोलह का HCF, नीचे लिखो सत्रह व ग्यारह का LCM, ठीक है। तो इनका दोनों का HCF हो जाएगा दो, बिना टाइम कमाए लिख लो। इनका LCM देखो, इनमें कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है, इलेवन और सेवनटीन में इनका गुणा ही इनका क्या होगा, LCM होगा। तो सत्रह एकम सत्रह का सात, सत्रह एकम सत्रह का अठारह, ठीक है, ये हो जाएगा इतना, ये हो गया आंसर। कोई डाउट ना किसी को? नहीं? चलें आगे, ठीक है, छापे रहो भैया। देखो कमेंट करके जरूर बताना कि आपको अगला टॉपिक क्या चाहिए। जो बच्चे अभी इसको लाइव देख रहे हैं या प्रीमियर में कमेंट कर रहे हैं वो नहीं, जब ये कमेंट लाइव चैट का ऑप्शन खत्म हो जाए तब कमेंट करना इसमें आके, जिससे वो मुझे कमेंट में मिल पाए, ठीक है। जब लाइव चैट का ऑप्शन खत्म हो जाएगा तब आके कमेंट करना, ओके। चलें आगे, चलो ठीक है, बढ़िया, डन।
तो ये हो गया। अगला तीसरा नंबर भैया एक और लिख लो। तीसरा नंबर। लिखो लिखो लिखो। तीसरा लिखो। उन्नीस और ये पच्चीस। वाह सत्ताईस ज़्यादा बड़ा ना हो जाएगा, दस लिख लो। वाह सोलह ले लो अच्छा रहेगा। का HCF कर लोगे ना जो तरीका बताया हूँ, सेम तरीका अप्लाई करके कर लोगे पक्का? हर कोई कर लेगा, कोई दिक्कत ना किसी को। चलो भैया, तीसरा, कहो तीन भाव है। हाँ एक और बता देता हूँ। चलो इसको भी हल कर लो। क्या करना है? तरीका सेम अप्लाई करना है, बस सही जगह। लिखो, अंशों का HCF numerator of HCF नहीं, क्या बोल गया? न्यूमरेटर ऑफ़ HCF नहीं HCF of numerator HCF of numerator यानी 19 और 10 का क्या होगा? HCF फाइंड करना है। तो भैया लिख लो 19 व 10 का HCF नीचे 25 व 16 का एलसीएम। तो इन दोनों का जो HCF होगा बाबू भैया, वो वन होगा, क्योंकि वन के सिवा कोई ऐसा गिनती पैदा नहीं जो इन दोनों को काट सके। इन दोनों में छत्तीस का आंकड़ा है, मैं अभी भी वाला समझ रहे हो? तो ये क्या होगा? वन होगा। ट्वेंटी फाइव पॉइंट सिक्सटीन इनका एलसीएम यानी ऐसी संख्या जो इन दोनों से पूर्णतः डिवाइड हो जाए। भाई साहब, कोई लॉजिक ही नहीं है। ये अलग गाँव के अलग गाँव के, इनकी अलग हुलिया, इनका अलग है, इनका व्यवहार अलग है, इनका अलग है। इनका दोनों का कोई कॉमन फैक्टर है ही नहीं। अगर कोई कॉमन फैक्टर नहीं होता है तो उनका गुणा करके ही उनका उत्तर निकाल लेते हैं। ठीक है? तो वन को नहीं गिनते कहीं, वन की कोई वैल्यू नहीं होती। कहते हैं ना, जिसको आप हद से ज़्यादा भाव दोगे वो तुम्हें रद्दी के भाव समझ लेगा। तो भैया ये वन जो है ना, हर जगह घुसा रहता है, इसलिए इसकी कोई कीमत नहीं यहाँ पे। तो सोलह पंचे अस्सी, हाफिल है आठ, और सोलह दूना बत्तीस बत्तीस आठ चालीस, ये हो गया चार सौ। सो यही आंसर है आपका, है ना? कोई डाउट ना किसी को। तो ये क्लास आपको कैसे लगा कमेंट में जरूर बताना। अगला टॉपिक आपको क्या चाहिए ये भी मुझे बताना, ठीक है? आज मैं इसको चैट का ऑप्शन नहीं दे रहा हूँ, आज इसमें सिर्फ और सिर्फ आप डायरेक्ट कमेंट करोगे, जिनको पढ़ना पड़ेंगे, नहीं पढ़ना नहीं पढ़ेंगे, ठीक है? Thank you. कुछ कहना है मुझे बताओ, नहीं ना? कोई डाउट किसी को कुछ भी कहना है? अगला टॉपिक क्या चाहिए मुझे बताना।